सभी दोस्तों को नमस्कार। मैं दीपक और हम जो है सुबह खेत में टमाटर को पाले से बचाने के लिए सुबह चार बजे खेत में आ गए थे और पाले को बच, से टमाटर को बचाने के लिए हमने सुबह ताज़ी पानी खेत में चलाया है और अब टाइम हो चुका है साढ़े छः का। आप देख सकते हो हमारे खेत में किस तरह का धुआँ, इसको धुंध बोल सकते हैं। ये हमारे जो सुबह पानी लगाया था उसकी वजह से हमारे खेत में चारों तरफ़ धुआँ हो चुका है, जिससे कि पाले का असर ख़त्म हो चुका है और अभी भी हमारे खेत में पानी चला हुआ है। सुबह हम जो ताज़ी पानी लगाते हैं उससे भाप जो निकलती है वो पाले के असर को ख़त्म कर देती है, जिससे कि हमारे खेत में पड़ा हुआ पाला वो बर्फ़ जो है पिघल के वो पानी में परिवर्तित हो जाती है, जिससे हमारा टमाटर या कोई भी अन्य फ़सल हो वो सुरक्षित रहेगी। और इससे पाले को से बचाने के लिए हम फ़सल को या तो धुएँ से हटा सकते हैं पाले को, या फिर सुबह हम जो ताज़ी पानी खेत में लगा के भी उसको पाले से हटा सकते हैं, या फिर हम अपने खेत में सल्फ़र का स्प्रे करके भी पाले से खेत को बचा सकते हैं, जिससे कि हमारा टमाटर या कोई भी अन्य फ़सल है जो पाले से रहित रहेगी तो हमारी जो गुणवत्ता है वो भी सही बनी रहेगी पौधे की और पौधा ठीक ढंग से चलता रहेगा। और अधिक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहे, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अन्य जानकारी के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।